ये आकाशवाणी है, प्रस्तुत है कारिक्रम सुर्खियों में, इसके अंतरगत सुनिये, योग के निरंतर प्रसार पर एक चर्चा, भागले रहे हैं योग और आयुर्वेद की विशेशग्य, डॉक्टर राखी महरा और आकाशवाणी संभाद्धाता कमल कुमार प्रजाप में योग का तेजी से प्रसार हुआ है, लोगों ने योग को अपनी जीवन चर्या का हिस्सा बनाया है, और इसके लोगों के जीवन में सकारत्मक परिणाम हमें देखने को मिल रहे हैं, आज हम योग के विश्व भर में हुए प्रसार पर बात कर रहे हैं, और हम जानते ही ह कि इस बार का योग दिवस का आठ्वा संस्क्रण है, विशेश आयोजनों के साथ इस बार का योग दिवस 21 जून को बनाया जा रहा है, कई आयोजन इस मामले में विश्व भर में और भारत में होंगे, डॉक्टर राकी महरा योग ने दुनिया को किस तरह एक संतुलित, स् शांत जीवन शैली सिखाने की इसमें ख्षमता है, और बीते सालों में जिस तरह से दुनिया ने योग की ख्षमता को स्विकारेता दी है, इसे पहचान दी है, अब हम इसे योग दिवस के रूप में सरेब्रेट कर रहे हैं, तो उससे आप किस तरह से एक सकारात्मक बदला को देख रही हैं, लोगों की जीवन शर्या के मामले में. हमारी धान किस बातों पर होना चाहिए, हमीं जो है, वो किस तरह से एक ऐसी अल्टिमेट ब्लिप मिले, जो अंतरिक प्रसन्नता को बताते हुए, हमीं किसी चीज़ पर डिपेंड ना रहना पड़ें, हमीं एक स्वतंत्र जीवन किस तरह से स्वस्तरूप से जी सकें, इसका दोरान देखा होगा, कि जब व्यक्ति जो है, आइसोलेटेड हो गए, जब घर में हो गए, तो उनको बहुत कुछ ये बात समझ में आई, कि बहारी मेटरिलिस्टिक वर्ल्ट अपनी जगह है, लेकिन आंतरिक शान्ती, आंतरिक जो हमारी मानसिक और इंद्रिय जो स्वस्त होता है, वो अपनी जगह है और उसका बहुत कुछ श्रे, यदि हम अश्टांग योग को दें, तो ये अतिश्योक्ति नहीं होगी, क्योंकि एक उधारन देना चाहूंगी, कि यम और नियम अगर कह दें, कहने के लिए दो वर्ड है, लेकिन दोनों में पांच-पांच लेकिये गा, सत्टे भी देखिएगा, आहिंसा भी देखिएगा, आप उसमें ब्रहमचर गर्रेत भी देखिएगा, तो ब्रहमचर का मतलब डिसिप्लिन, तो आखा निद्रा, ब्रहमचर, ये टीन हमारे जीवन के जो इस्तंब हैं, उनको पूरा करता हुआ, ये जो अनुशासनम करके पतंजली योग सूत्र ने सबसे पहले का है कि अपने जीवन में अनुशासन हर इस तर पे नैतिको, बॉद्दिको, आर्थिको, मानसिको, शारीरिको, ये सारी और इंद्री आप ये उधारन के लिए समझ लें कि इंद्री मतलब अगर आपको कोई टेस्क व आया जाए, वरना वो भी घातक होता है, तो हमारे तो ये कहते हैं कि सायम वर्ड, संतोष वर्ड, ये सब यम और नियम की ही देने, तो कहने का तार पर ये ही है कि यदि योग अपनाते हैं, तो स्वस्त जीवन शैली तो पक्ती है, और इसी बात को वैश्विक महामारी के द बिलकुल और हम देखते भी हैं, डॉक्टर महरा कि आज हर व्यक्ति अपने जीवन में शारेरिक और मानसिक स्वास्थे के लिए भटकता है, और शारेरिक स्वास्थे को लेकर कई चुनातियां हैं, उसी तरह मानसिक शान्ती को लेकर भी हम असंतुलित रहते हैं और ढूण बड़ा समाधान है इस बदलते परिवेश में या हमारी बदलती जीवन शाली में जब तक परियावनन ठीक नहीं होगा, आपका स्वाहित नहीं आएगा, आपके खुद के प्रान गलबड हो जाएंगे, तो अगर अल्टिमेटली देखा जाएं तो यम और नियम में अपरिग्रहा आता है, अपरिग्रहा मतलब बहुत ज़्यादा संचय नहीं करना है, जिस को जितनी चीछ की जरूरत है, हमें हवा, पानी और मकान सब की जरूरत है, लेकिन कितनी, तो जो अपरिग्रहा संचय है और ये सब जो बाते हैं, यदि उसको योगिक दरिश्टे से सुकार कर लिया जाएं, या हम उस चीछ को वास्तविक अर्थ को समझ ले, तो मुझे योग केवल आसन नहीं है, योग एक जीवन शेली है, परियावरेंड हम तभी ठीक रख सकते हैं, जब हम अपनी प्रकृतिक का मान करें, और प्रकृतिक सीजों को इस्तमाल करें, हम अपने हवा, पानी और जमीन को पॉलिटेड ना करें, जिस तरह से बीते वर्षों में य योग को प्रोचसाहन मिला है, आज युवाओं के सामने, योग किस तरह से एक करियर का अवसर बन कर सामने आया है, और इस दिशा में ज्यादा से ज्यादा युवाओं को प्रेंड़ना मिले, वो प्रोचसाहित हों, ऐसे युवाओं से आप क्या कहेंगी? योग जब जीवन शैली के रूप में ही सुकार हो गया विश्व में, तो आज वैश्विक इस्तर पे योग की डिमांड भी आ रही है, और योग को भली भाती विदीवाद गुरू से सीख़े हुए, जो मानेता प्राफ्ट डिग्री से रिकॉगनाइज हुई है, और सही त योग है, और आपको पर्टिकुलर उस रोग में कौन सा क्या करना है, इस बात की और किस तरह से करना है, इस बात की प्रेड़ना जो दे रहे वो थरेपिस्त हैं, ये हमारे ऐसे बहुत सरो राज की सेक्शन है किस तर पे आप कम सकम भारत में तो हर जगे स्कूल में एक सरकारों इन सब में आपको प्राठमिक चिकिस्ता केंद्र से लेकर कम्यूनिटी हेल्ट सेंटर से लेकर के रेसिडेंशल कॉलोनी से लेकर के अस्पतालों में एक एसेंशली जो है वो योग के एक्सपर्स चाहिए हैं, इसके साथ ही आपने देखा होगा कि आजकल योग में योग का माननेता प्राप्त एक सर्टिफिकेशन जो है वो हमारी भारे सरकार के आईश मंतराले से निकलता है, जिसके सर्टिफिकेशन के बाद विश्व में आप कहीं पे भी एप्लाई करते हैं, तो आपका, क्योंकि हर कंपनी, इवन प्राइवेट सेक्टर में, हर कंपनी कॉर्परेट, हर जगे चाहते हैं कि हर व्यक्ति स्वस्तर है, और उसके लिए बहुत जरूरी है एक इंस्ट्रक्टर की, एक ठरपिस्ट की, तो ये डिमांड ऐसी है कि ये बढ़ती ही जा रही है, क्योंकि व्यक्तियों की संख्या जितनी बढ़ रही है, उनके अस्वस्त ह होने की संभावना भी बढ़ रही है, और उनको स्वस्त करने के लिए उतने सोर्से भी बढ़ रहे हैं, तो डिमांड आ रही है, सप्लाई की तयारी है, और वो भी क्वालिटी की, तो मेरे समझ में एक चीज़ है कि योग आज की दौर में, यदि हम ऐसे लें कि बहुत ज़ निश्यत रूप से और अंतराष्ट योग दिवस 2022 आने में बस दो ही सबताह बाकी हैं, और निश्यत रूप से इस मामले में पहले से ही तयारियां जोरो शोरो पर हैं, लेकिन जो विशेश आयोजन है, वो 21 जून को हमें देखने को मिलेगा, जिसकी हम सभी को प्रतिक्षा है और इस दोरान हम आपसे योग दिवस पर चर्चाएं करते रहेंगे, दोक्तर राखी बहरा आप कारेटर में जुड़ी और योग के प्रसार और योग के महत्व को लेकर आपने हमारे शोताओं को महत्वपूर जानकारियां दी, हम से जुड़ने के लिए आपका बहुत- जी सर्वे भवन्तु सुकिना, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भद्रान इपश्यंतु माकश्चित दुगभाग पवेद। न्यूज अन एई आई आई आर ओफिशल पर भी सुन सकते हैं। कारिकर्म के बारे में अपनी प्रतिक्रिया आप हमें इमेल कर सकते हैं, पता है हमारा airnsdetalks.gmail.com और ये कारिकर्म फिर से सुनना चाहे हैं, आप तो लॉग आउन कर सकते हैं हमारी वेबसाइट newsonair.nic.in अन पर्ण